Hello Friends, कैसे आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube चैनल English Literature 247 में This is Anif and today I am going to discuss some very important phrasal verbs तो यह जो phrasal verbs है, इसकी हमारी यह 3 वीडियो है इससे पहले हमने 2 वीडियो को डिसकस की है यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखी है तो आप प्लेइलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं आज की इस वीडियो में हम जो डिसकस करेंगे उसमें से 2 phrasal verbs होंगे एक जो हमारा होगा वो बेर से स्टार्ट करेंगे और दूसरा होगा ब्रेक से स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले इसकी तीनों फार्म को हम देखते हैं जो बेर होता है इसकी तीनों फार्म होते हैं फस्ट होता है बेर, सेकंड होता है बोर और थार्ड होता है बोर इसके इंड में इई आएगा इसकी मीनिगोती सहन करना, टोलरेट करना यह इसके तीनों form होते हैं लेकिन जब हम यूज करते हैं bear away तो bear away की मीनिक होते है win यानि कि जीत जाना किसी competition में, किसी battle में जीत जाना तो उसके लिए हम यूज करते है bear away example है she bore away the first prize in sports sports एक competition था उसमें उसने पहली prize जीती तो bore away की मीनिक क्या हुआ जीतना और इस tense को use किया गया है simple past tense में इस वज़े से second form का प्रियोग किया गया है next question is second या next second हमारे पास है जो है bear down bear down की मीनिक होती over power और over power की मीनिक होती दबा कर रखना over power की मीनिक क्या होती है दबा कर रखना तो example है she was born down with grief यानि कि grief ने दुख या तकलीफ ने उसको दबा दिया अब यहार पे born down यूज़ किया गया है इस sentence को पैसी में बनाया गया है और यह वर्प का third form है जब वर्प का third form यूज़ करते है तो उसके end में यह आना चाहिए अगर केवल born यूज़ करोगे इस b, o, r, n born तो वो हो जाएगा जनम देना तो sentence बनेगा she was born down with grief यानि grief या दुख या तकलीफ ने उसको दबा दिया next is third bear out bear out की मीनिक होती confirm करना confirm करना मीनस क्या होता है आपको पता है कि confirm करना का मदला भी होता है पका करना या निशित करना example है the result will bear out his outstanding skills उसकी जो outstanding skills है यानि कि उसकी skill बहुत जाता है और इसको कौन से चीज़ confirm करेगी कौन से चीज़ पका करेगी तो उसका result जो जो result है उसकी outstanding skill को पका कर देगा confirm पर देगा next is fourth और fourth में है bear up bear up की मीनिक क्या होती है तो bear up की मीनिक होती है remain cheerful during a difficult time यानि कि मुश्किल समय भी खुश रहना जिसकों बोलते होसला रखना ठीक है तो bear up की मीनिक होती होसला रखना और इसमें sentence आपके पास है you have to bear up much for the sake of love प्यार के लिए तुम्हें बहुत जादा होसला रखना है you have to bear up तुम्हें होसला रखना है must for the sake of love प्यार के लिए तुम्हें बहुत जादा होसला रखना है next is five और five है bear with bear with की मीनिक होती है to be patient patient यानि कि धैर रखना ठीक है central बनाया रखना इसका example हो जाएगा you will have to bear with her rude behavior यानि तुम्हें जो है उसके rude behavior से धायर रखना होगा या patience रहना होगा ठीक है so next हो जाएगा आपका six number का और six number का है bear upon bear upon की मीनिक होती है relevant relevant की मीनिक क्या होती है उपयूक्त होना उपयोगी होना काम का होना irrelevant माने होता है असंगत या अनुपयूक्त हो जाता है तो इसका example है यह जो testimony है यह inquiry के लिए उपयूक्त नहीँ होगी अब इसके बाद start करेंगे फूर्थ है जो की brake है तो brake माने क्या होता है प्रेक मानी इस क्या होता है तोडना होता है अब सभी को बता है ब्रेक इसका first form है second form broke होता है third form broken होता है ठीक है तो यह इसकी तीनों फार्म होते हैं break, broke, broken तीनों फार्म का जानना इसलिए जरूरी होता है कि जो phrasal वर्व होते हैं वो भी एक परकार के वर्व होते हैं उसको किसी भी tense में यूज किया जा सकता है meaning के अनुसार तो सबसे पहला देखते हैं breakdown breakdown बहुत ही important है कही बार exam में पूशा गया है breakdown की meaning होते है stop walking because of a fault किसी कमी के कारण काम करना बंद कर देना यानि कि breakdown की meaning simply होती है खराब हो जाना ठीक है breakdown meaning क्या होती है खराब हो जाना जैसे my car broke down on the way मेरी जो कार थी वो रास्ते में खराब हो गई तो कहीं भी अगर खराब होने का sense use करना है तो आप use कर सकते breakdown अब उसके तीनों form जिस आप से use करेंगे जैसा sentence में use करना चाहते है next is break in तो break in या break into जो होते ये भी बहुत important है दोनों काफी exam में पूशे गया है तो break in या into की meaning होते inter illegally यानि की घुस पैठी करना ठीक है या जो है send लगाना या illegal तरीके से घर में घुस जाना तो उसको बोलते है break in या into जैसे burglar broke into his house last night last night क्या था burglar क्या क्या उसके घर में send लगा दिया या illegal तरीके से घुस गया अगला है break into tears ये tears से आपको पता चल जाएगा tears मिस आशू होता है तो अगर हम खाली break into की बात करेंगे तो इसकी मिनी होती start something at once कोई चीज तुरंत शुरू कर देना लेकर अगर इसमें tears लगा देंगे तो अचानक से रोने लगना तो break into tears की मिनी होती है तुरंत रोने लगना जैसे sentence है she broke into tears when she heard the news जैसे है उसने news सिनी उसने रोना शुरू कर दिया और ऐसे नहीं है रोना शुरू क्या food food कर रोने लगी तो break into tears की मिनी होती है food food कर रोना उसका second form broke हो गया food food कर रोने लगी जब उसने news सुना next है break off break off की मिनी होती stop or hybrid कोई आदत होती है उस आदत को छोड़ देने के लिए हम यूज करते है break off तो इसमें he is trying to break himself of drinking drinking की उसकी आदत लगी है उसको छोडने के क्या कर रहा है वो कोशिस कर रहा है तो उसके लिए हम यूज करेंगे he is trying to break himself of drinking आप ऐसा भी कह सकते है he is trying to break himself of smoking या किसी भी बैट चीज को छोडने के लिए उसको छोडने की कोशिस करना है तो आप यूज कर सकते है break off next आपका हो जाएगा five number का और five number का है break off यहाँ पर double off है उपर single off था double off जब हो जब हो जागए उसने रानी के साथ जो उसका relationship है उसने उसको खतम कर दिया उसको stop कर दिया उसको discontinue कर दिया तो हम यूज से gonna break off और break out की मीनिं होती बचना break out की दो मीनिं होती एक तो मीनिं यहाँ पर बचना होती है और break out की दूसरी मीनिं होती failना या अचानक से कोई चीज़ शुरू हो जाना जैसे जब बचने के सेंस में यूज़ करेंगी तो उसका एक्जामपल हो जाएगा the convicted, convicted में होती दोशी the convicted broke out of the police custody जो दोशी था वो बच गया या बस निकला पुलिस की custody से लेकिन जब second यूज़ करेंगे break out जिसकी meaning spread होता है या अचानक से शुरू होना होता है तो world war second broke out in 1939 जो world war second थी यह शुरू होई थी कब शुरू होई थी? 1939 में तो यहाँ पर मीनि होता है शुरू होना लेकिन अगला sentence है अब fire broke out in our colony yesterday हमारी colony में आग लग गई या आग फैल गई थी कल ठीक है तो इस तरह से use करते है break out की दो मीनि होती है एक दो मीनि होती इसकी fail ना और दूसरी मीनि इसकी होती है बच निकलना अगला देखते हैं तो अगला इसमें हमारे पास तो यही आज के लिए थे यह phrasal work थे यह बहुत important phrasal work है आप इनको तयार कर लेंगे और I think यह video आप के लिए useful होगी see you all in the next video till you take care, have a good time